दो हज़ार इक्कीस का यह बजट सर्वग्राही सर्वस्पर्शी है। भारत के किसी भी कोने को नहीं छोड़ा गया है और न किसी वर्ग को छोड़ा गया है। हर एक के लिए हर प्रकार की सुविधाओं का इंतजाम इस बजट में किया गया है। चाहे हमारे किसान हों, जवान हों, विद्यार्थी हों, माताएं बहनें हों, हर एक को, और श्रमिक हों, नाविक हों, मछुआरे हों, कोई भी छोड़े नहीं गए हैं, किसी व्यक्ति को नहीं। अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग हों, हर एक के लिए कुछ न कुछ इसमें किया गया है। जबकि आप जानते हैं कि कोविड के कारण से देश की अर्थव्यवस्था चरमरा गई थी, इसके बावजूद अर्थव्यवस्था को अच्छी तरह से संभाला गया है। और तो और वैक्सीन के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए रिलीज हो रहे हैं, पैंतीस हजार करोड़ रुपए वैक्सीन के लिए। और ये कहा गया है कि और देने की जरूरत होगी तो और देंगे। इतना ही नहीं, जो स्वास्थ्य और कल्याण की योजनाओं के लिए बजट पहले से होता था, उसका एक सौ सैंतीस प्रतिशत बजट इस बार बढ़ा के दिया जा रहा है। सौ नए सैनिक स्कूल खोले जा रहे हैं, जिसका निश्चित लाभ उत्तराखंड को मिलना है। दिल्ली dehradun इकोनॉमिक जो कॉरिडोर बन रहा है वो दो सौ दस किलोमीटर का स्वीकृत किया गया है इस बजट में। इतना ही नहीं, इस बार पूरे सदन में हरिद्वार का कुंभ छाया रहा है, उसके लिए जो इंतजामात किए जा रहे हैं केंद्र सरकार द्वारा, उनका भी विस्तृत वर्णन इसमें किया गया है। अब किसी ने कभी सोचा नहीं होगा कि लद्दाख में केंद्रीय विश्वविद्यालय खुलेगा। लद्दाख के लेह में केंद्रीय विश्वविद्यालय स्वीकृत हो गया है और जम्मू में गैस की पाइपलाइन पहली बार बिछ रही है। अन्य चीज तो हो ही रही थी जो आज तक लागू नहीं थी, तो पहली बार हो रही है। और रेल के कॉरिडोर कहां कहां नहीं खोल दिए हैं, साउथ में खोल दिए, पश्चिम बंगाल में खोल दिए, देश के अन्य हिस्सों में खोल दिए। जिस तरह से उत्तराखंड के लिए विशेष इकोनॉमिकल इकोनॉमिकल कॉरिडोर बनाया जा रहा है, तो उसी तरह से आ, हमारे वहाँ पूरे देश के हर हिस्से को कुछ न कुछ देकर उसको उन्नत किया जा रहा है। इसलिए ये बजट वर्तमान में जो हम कह रहे हैं सर्वग्राही सर्वस्पर्शी है, हर तरफ से किसी को छोड़ा नहीं है। मैं अपने केंद्रीय वित्त मंत्री जी को, श्रीमती निर्मला जी को और प्रधानमंत्री जी, जिनकी देखरेख में पूरा देश चल रहा है और ये बजट भी उनकी देखरेख में बना है, हृदय से आभार प्रकट करता हूं और बधाई देता हूं।